भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो ECS SPAIN T10 का आज के दिन का यहाँ पर मैच नंबर वन होगा, जो खेला जाएगा Spartan Hospitality versus Catalonia Red के बीच में। तो इस मैच की ना मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। देखो, इन प्लेयर के स्टैट्स निकालना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट वाला काम था, तो भाई सपोर्ट के लिए एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि कल से सिर्फ इसी वीडियो पे काम चल रहा है आपके लिए। तो वीडियो पे लाइक में कोई भी कमी मत करना, लाइक बिल्कुल फ्री होता है। और सबसे ज़रूरी काम, क्योंकि ये जो मुकाबला है ना, मैं आपको क्लियरली बता सकता हूँ कि 90% के करीब ये मुकाबला डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर। तो आपका ना टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के दो तरीके हैं। देखो, एक तो आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दूसरा, आप कमेंट सेक्शन में जाओगे, जहां पर आप कमेंट करते हो तो वहां पर भी जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा ना, टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बात करें इस मुकाबले की तो एक बजे स्टार्ट होगा मैच दोपहर में। मैच खेला जाएगा Montjuic Olympic ground Barcelona Spain में, जहां पर अभी ईसीआई स्पेन के मैच चल रहे थे ना, वहीं पर मैच होंगे। आर्टिफिशियल विकेट रहता है, लेकिन जितने अपन ने मैच देखे थे थोड़ा सा बैटिंग फ्रेंडली विकेट था। एवरेज इसको 90 से 130 के बीच में बन सकता है। अब देखो, पहले बात करेंगे कैटलोनिया रेड की टीम की। तो इनकी जो टीम है यहाँ से ओपन करनी चाहिए इमरान संदल और इजाज अहमद। इमरान संदल की अगर मैं बात करूँ ना, तो इसने ओवरऑल अपने क्लब के लिए ना चौदह मैच खेले, जिसमें दो सौ चौंतीस रन, सात विकेट है, तिरपन ओवर डाल के। जबकि 2023 में इसने अपने क्लब के लिए सात मैच खेले हैं, जिसमें एक सौ सत्ताईस रन है और तीन विकेट है पच्चीस ओवर डाल के। तो बैटिंग के साथ साथ ये थोड़ी बहुत बॉलिंग भी करवाता है, ये चीज़ आप ध्यान में रख के चलेगा। इजाज अहमद है, डोमेस्टिक टी टेन के सात मैच में एक सौ चालीस रन, छियालीस का एवरेज, दो विकेट है, एक ओवर डाल के डोमेस्टिक टी टेन खेला हुआ है। और टी ट्वेंटी में तेईस मैच में चार सौ बासठ, नौ विकेट है। बॉलिंग करवाना मेन काम नहीं है, इसका मेन काम है बैटिंग करना। आमिर भट्टी हैं, चौदह मैच में दो सौ चौरानवे रन, बारह विकेट है, अड़तीस ओवर डाल के ओवरऑल। और 2023 के अंदर सात मैच में एक सौ पैंतालीस, छः विकेट है, अट्ठारह ओवर डाल के। हालांकि पार्ट टाइम बॉलर है, मेन बॉलर नहीं है, लेकिन बॉलिंग करवा सकते हैं। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि टॉप थ्री में बैटिंग करता है। मोहम्मद अशरफ है, ये विकेट कीपिंग सेक्शन से अच्छा पिक है, क्योंकि ओवरऑल क्लब के लिए तेरह मैच में तीन सौ उनहत्तर, तैंतीस का एवरेज है। जबकि 2023 में इसने अपने क्लब के लिए सात मैच खेले, जिसमें एक सौ सतासी रन और इकतीस का एवरेज है। आबिद हुसैन है, इसके नाम ओवरऑल दस मैच में एक सौ छत्तीस, सात विकेट है, लेकिन 2023 का रिकॉर्ड इसका बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। चार मैच में छियालीस, पंद्रह का एवरेज, जीरो विकेट है। आदिल अरीफ है, ये टी टेन खेला हुआ है बहुत अच्छे लेवल तक, चौंतीस टी टेन खेले इसने ई सी एस के, दो सौ सात रन है, बाईस विकेट है, इकतालीस ओवर डाल के। और 2022 के अंदर बारह मैच में सैंतालीस, आठ विकेट है, बारह ओवर डाल के, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है इसका। आसिफ जिया है, सत्रह टी टेन ये भी खेला हुआ है, दो सौ पच्चीस रन, पाँच विकेट है। दो हज़ार बाईस में तेरह मैच में एक सौ सात, पाँच विकेट है और क्लब के लिए पाँच मैच में छियालीस, तीन विकेट है। अगर देखो ये ऊपर बैटिंग करता है तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाएगा। नसीम शाह के नाम उनतालीस मैच में 322 रन, बाईस बारह विकेट है और 2022 में 14 मैच में 215 16 का एवरेज है। ये भी मेरे हिसाब से थोड़ा ऊपर बैटिंग कर सकता है। मोहम्मद सिराज के नाम 40 मैच में 40 विकेट है टी टेन के अंदर, हर मैच में दो ओवर अपने कंफर्म डालता है। 2022 में टी टेन के अंदर 12 मैच में 13 विकेट है। फ़खर नवाज है, सात मैच में तेईस रन एक विकेट है, क्लब के लिए कुछ खास रिकॉर्ड में को लगा नहीं। और फियाज अहमद के नाम भी सात मैच में छियासी अट्ठाईस का एवरेज एक विकेट है। तो यहाँ से देखो इनकी टीम ना स्ट्रॉन्ग भी है, जो सामने टीम है ना उनके कंपैरिजन में, तो मैं इनके प्लेयर जो है यहाँ पर ज़्यादा रखने वाला हूँ। मैं रखूँगा इमरान संदल, इजाज़ अहमद, आमिर भट्टी, मोहम्मद अशरफ, नीचे से आदिल अरीफ, आसिफ जिया, नसीम शाह और मोहम्मद सिराज। स्पेशली अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी ना तो मैं इनके सात से आठ प्लेयर यहाँ पर टीम में रखने वाला हूँ। बाकी बेंच पर कौन है, तो बेंच पर है इरफान खान, इनके नाम ओवरऑल दस मैच में बयासी रन ग्यारह का एवरेज है और 2023 में क्लब के लिए चार मैच में पचास तेईस का एवरेज है। कुलवंत सिंह है, अगर ये खेलते हैं तो बॉलिंग करवा सकते हैं, हालांकि ओवर इनके कटते हैं। आप देखो उनचास टी टेन में एक सौ चौबीस रन तेरह विकेट है और 2022 में उनतीस मैच में नौ विकेट है और क्लब के लिए दस मैच में एक सौ छियासठ नौ विकेट है। मोहम्मद यासिन के नाम दस मैच में चार विकेट है क्लब के लिए और 2023 में क्लब के लिए चार मैच में मात्र एक विकेट है। काजी एहसान के नाम यहाँ पर क्लब के लिए ओवरऑल सात मैच में ग्यारह रन दो विकेट है। सरफराज अनवर के नाम टी टेन खेला हुआ है, ये छः मैच में एक विकेट है। शहबाज अहमद ये भी टी टेन खेला हुआ है और अगर ये खेलता है तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। छियालीस टी टेन में तीन सौ बासठ रन बयालीस विकेट है और 2022 में 14 मैच में 230 13 विकेट है। अगर खेलेगा तो ये बैटिंग भी करेगा, साथ के साथ बॉलिंग भी करेगा। तुफैल खान के नाम पाँच मैच में पाँच विकेट है, क्लब के लिए बारह ओवर डाल के। विजय कुमार टी टेन ये भी खेला हुआ है, उन्नीस मैच में सोलह विकेट है और 2022 में छः मैच में आठ विकेट है, क्लब के लिए चार मैच में चार विकेट है। जलक्रैन शाह के नाम सात मैच में दो रन जीरो विकेट है, एक ओवर डाल के। अली हसन के नाम ओडीडी के दो मैच में अठारह रन है। प्रीत सिंह के नाम ओडीडी के एक मैच में उन्नीस रन जीरो विकेट है और रहमान उल्लाह के नाम डोमेस्टिक टी टेन के दो मैच में बाईस रन एक विकेट है। देखो बहुत बड़े बड़े इनके स्क्वाड है। देखो मैंने अराउंड ना आप देखोगे तो पच्चीस प्लेयर के तो स्टेट्स निकालिए, फिर भी इनके देख सकते हो आप कम से कम दस नाम बच रहे होंगे। तो बहुत ज़्यादा प्लेयर है और काफ़ी ज़्यादा न्यू प्लेयर्स हैं, इसलिए इनके स्टैट्स भी अवेलेबल नहीं है। सामने जो टीम है एस पी एच की टीम, तो यहाँ से कुछ ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, जैसे कि आदिल अहमद है, ये टी टेन खेला हुआ है, ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है, बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। टी टेन के अंदर चौदह मैच में दो सौ उन्नीस, सात विकेट है, तेईस ओवर डाल के। देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, टॉस बहुत इंपॉर्टेंट है और कुछ प्लेयर के अगर स्टेट्स मेरे को मिलते हैं तो वो भी वहीं पर मिलेंगे, अगर जो न्यू प्लेयर खेलता है कोई। वकस मिर्जा के नाम क्लब के नाम ग्यारह मैच में एक सौ छिहत्तर बीस का एवरेज है ओवरऑल और डोमेस्टिक टी टेन के एक मैच में बारह रन है। इमरान मेहदी के नाम टी ट्वेंटी के तीन मैच में दो रन है और ओडीडी के सात मैच में इक्यासी रन है। आतिफ मोहम्मद के नाम छः मैच में एक सौ साठ ग्यारह विकेट है ओवरऑल, अच्छा प्लेयर है, अगर टॉप ऑर्डर में मेंशन रहता है बिल्कुल पिक करके चल सकते हो। अफक हुसैन दो मैच में आठ रन है। अली इमरान टी टेन खेला हुआ है और ये दो ओवर डालने वाला बॉलर है, आठ मैच में तैंतीस रन आठ विकेट है तेरह ओवर डाल के। साकिब अली के नाम तेरह मैच में चौंसठ उन्नीस विकेट है, खेलेगा तो बॉलिंग करवा सकता है।
उमर मकसूद ओडीडी के पाँच मैच में सत्रह रन चार विकेट है। ओडीडी मतलब समझ लो पचास ओवर वाले मैच जो होते हैं। इब्राहिम हुसैन के नाम तीन मैच में चार विकेट है, नौ ओवर डाल के। मरूफ हुसैन के नाम तीन मैच में पाँच विकेट है, तेरह ओवर डाल के। और यासिर रज्जाक, ये भी दो ओवर डालने वाला बॉलर है, ये ECS T10 खेला हुआ है, चार मैच में छः विकेट है, सात ओवर डाल के। तो इनकी टीम की तरफ से मैं अभी के लिए सिर्फ तीन मेन प्लेयर रखूंगा, आदिल अहमद, यहाँ से अली इमरान और यासिर रज्जाक, बाकी मैं किसी को भी नहीं कर रहा। बेंच पर कौन है? मोहम्मद साकिब है, एक मैच में आठ रन एक विकेट है। कैसर अब्बास दो मैच में तीन विकेट है। रशीद अहमद दो मैच में छः रन दो विकेट है। फहाद इकबाल एक मैच में एक विकेट है और मुजाहिद तैमूर एक मैच में दो विकेट है टी ट्वेंटी के अंदर। बाकी के जो प्लेयर है उनके स्टैट्स कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको मेहनत और वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो देखो वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी मत करना, क्योंकि उससे मेरा भी यहाँ पर मोटिवेशन बढ़ेगा कि इतनी मेहनत की है तो आपने लाइक भी किया है, वो ऐसा लगना चाहिए। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। अब भाइयों नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम तो मिल जाएगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट काम मैंने क्या बताया कि टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुकाबला टॉस पे बहुत डिपेंड है। तो अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना चाहते हो ना, आपको कुछ नहीं करना, सिंपली आप वीडियो देख रहे होंगे उसके टाइटल में चले जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। अगर आपको वहां से समझ में नहीं आ रहा तो आप जहां पर कमेंट करते हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो जो सबसे पहला कमेंट आएगा ना ऊपर ही ऊपर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत ही आसानी से टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो, और अगर ऐसे ज्वाइन करोगे तो आप कभी फेक चैनल पर भी ज्वाइन नहीं होगे। अभी देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में आप देख सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने रखा है मोहम्मद अशरफ को, बैटिंग सेक्शन से रखा है नसीम शाह और इजाज अहमद, ऑलराउंडर सेक्शन से रखे हैं आदिल अहमद, आसिफ जिया, आदिल अरीफ, इमरान संदल, और बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से अली इमरान देख सकते हो आप, मोहम्मद सिराज, यासिर रज्जाक और यहाँ से ए भट्टी। कैप्टन मेरे Adil Ahmed, vice captain A Arif हैं, लेकिन ये फाइनल टीम बिल्कुल भी नहीं है। फाइनल टीम जो भी रहेगी मैंने बता दिया, टॉस के अकॉर्डिंग टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ दिया हुआ है। धन्यवाद।